Hello friend, welcome back to Study Wire YouTube channel. और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं गणित शिक्षण शास्त्र या गणित की पेडागॉजी, जिसका लेक्चर नंबर ये एट है। और इसमें total number of question thirty question लिए गए हैं और ये पूरे के पूरे जो तीस क्वेश्चन है वो प्रीवियस ईयर पेपर के लिए गए हैं, मतलब पिछले विगत वर्षों में आए हुए क्वेश्चन है पूरे के पूरे तीसों के तीस। और एक क्वेश्चन लेने का मुख्य कारण ये है कि यार आपको एक चीज़ आइडिया हो जाएगा कि पेपर में क्वेश्चन आने कैसे और उनके साथ डील कैसे करनी है और कैसे सॉल्व करना है उनको, ठीक है। और इसमें क्या होगा कि यार मैक्सिमम जितने मैंने प्रैक्टिस सेट लगाए अभी तक मैथ्स के मैथ्स के पेडागॉजी के जो भी क्वेश्चन देखे वो number of question maximum repeated है, या कोई भी टेट हो वो UP TET, Chhattisgarh TET, MP TET या फिर हरियाणा टेट, मतलब हिंदी भाषी क्षेत्र टेट जो होता है जहाँ पर भी, ठीक है, उनमें ये क्वेश्चन मैक्सिमम रिपीटेड है। तो इसका मेरा मानना यह है कि इन तीस क्वेश्चनों में से या फिर जो हम ये सीरीज चला रहे हैं इनमें से मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीटेड जरूर होंगे। और ये टोटल तीस क्वेश्चन में से कम से कम यार आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं तो कम से कम पच्चीस प्लस क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए, ठीक है। तो ज़्यादा बेटर होगा, इसका आपको अच्छा खासा लाभ मिलेगा पेपर में, ठीक है। तो आइए लेक्चर स्टार्ट करें। पर एक चीज़ और मैं बता दूं यार कि जब आप पूरा लेक्चर लगा रहे हैं ना तो इसमें क्या करिए कि वीडियो पोस्ट करके आप पहले खुद से आंसर लगाइए, ठीक है। उसके बाद क्या करिए, आप आकलन करिए कि यार आपके टोटल नंबर कितने आ रहे हैं और कम से कम आपके 25 प्लस मार्क्स आने चाहिए, और अगर इतने नहीं आ रहे तो आपको और पढ़ने की आवश्यकता है अभी, ठीक है। तो आइए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो यार इस लेक्चर में उनतीस क्वेश्चन ही लिए गए हैं। क्या है कि जो क्वेश्चन की टोटल सीरीज थी, हमने जो क्वेश्चन सेंड किए थे, मतलब जो अपने क्वेश्चन सारे टाइप करते हैं, तो यार उसमें एक क्वेश्चन कम हो गया था तो उनने मैसेज नहीं किया, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन उनतीस ही बचे उनके पास, तो उनने उतने ही टाइप किए हैं, ठीक है। तो हम तीस क्वेश्चन लिखा है पर हम इसमें उनतीस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे क्योंकि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन तीस नहीं थे जो हमने सेंड किए टाइपिस्ट के पास, उनके पास। तो यार जो क्वेश्चन नंबर तीस से स्टार्ट करते हैं, बैक चलते हैं हम तीस, अट्ठाईस, सत्ताईस इस प्रकार से, ठीक है। उचित जैसा भी लगे कोई दिक्कत नहीं है, तो आप एक से स्टार्ट करो या तीस से, कोई दिक्कत नहीं है। तो यार सबसे पहला क्वेश्चन उनतीसवें नंबर का ये हो जाएगा कि किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार कानून का एक आ, कानून का मौलिक अधिकार बन चुका है, ठीक है। तो मतलब हम ये बोल सकते हैं कि ऐसा कौन सा, कितने वर्ष तक के बच्चे हैं ऐसे जिनमें शिक्षा का अधिकार एक मूल अधिकार बन चुका है या मौलिक अधिकार बन चुका है जिसमें अनिवार्य शिक्षा उन्हें देनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर, ठीक है। छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा देना होगा, ठीक है, ये बन चुका है मौलिक अधिकार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं यार, एनसीएफ दो हज़ार पाँच के अनुसार गणित शिक्षा शिक्षण होना चाहिए, ठीक है। एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित शिक्षण होना चाहिए। तो यार आप आंसर लगा चुके होंगे, एक्स ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर बाल केंद्रित, ठीक है। तो एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित शिक्षण कैसा होना चाहिए? तो बाल केंद्रित होना चाहिए। हम यार चारों ऑप्शन को इसलिए डिस्कस नहीं कर रहे क्योंकि हमारा जो अभी तक जितने लेक्चर अपलोड किए उनमें क्या हो जा रहा है कि लेंथ हो जा रही है ज़्यादा लंबी, ठीक है, मतलब 20 मिनट से ज़्यादा ऊपर पहुंच जा रहा है क्वेश्चन, मतलब अगर हम टोटल डिस्कस करें तो 40 मिनट, इसलिए हम डायरेक्ट आंसर पे ही फोकस कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 27 हो जाएगा कि एनसीएफ 2005 बल देता है, ठीक है, जो एनसीएफ 2005 बल देता है किन चीज़ों पर? तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका आंसर, करके सिखाने पर, ठीक है। तो एनसीएफ 2005 बल देता है किन चीज़ों पर? तो करके सिखाने पर बल देता है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26 हो जाएगा कि अमूर्त गणित के अधिगम का प्रथम चरण होता है, ठीक है। तो जो अमूर्त गणित के अधिगम का प्रथम चरण होता है तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर, प्राथमिक स्तर पर। तो जो प्राथमिक स्तर होता है मतलब पहली से लेकर पांचवी तक, उसमें अमूर्त गणित, ठीक है। तो जो अमूर्त गणित है उसका पहले मूर्त रूप दिखाया जाता है, मतलब जितने भी गणित आपको पढ़ाई जाती है वो हमारे दैनिक जीवन से या हमारे आसपास की चीज़ों से संबंधित होती है। तो अमूर्त गणित के अधिगम का प्रथम चरण जो होता है वो होता है प्राथमिक स्तर का, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि प्राथमिक स्तर में जो गणित होता है वो मूर्त गणित का होता है, और जैसे हम सिक्स क्लास में पहुंचते हैं तो वो धीरे धीरे मूर्त रूप अमूर्त गणित में परिवर्तित होते जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 हो जाएगा कि यार थोड़ा सा क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं कि बच्चे के पर्यावरण में जो वस्तुएं लुढ़कती हुई फिसलती है, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि बच्चे के पर्यावरण में जो वस्तुएं लुढ़कती है या फिसलती है, फोन पर, ठीक है, फोन पर कक्षा में चर्चा शुरू करो, ठीक है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो फोन लिखा है हम ये बोल सकते हैं कि बच्चों के जो पर्यावरण है, हमारे आसपास जो लुढ़कती हुई और फिसलती हुई वस्तु है उस पर चर्चा शुरू करो, मतलब ये ऐसा कह रहा है कि उस पर चर्चा शुरू करो। बच्चों को उनके आकार देखने में और यह समझने में कि कैसे कुछ वस्तुएं लुढ़कती है और फिसलती है सहायता करें। मतलब ऐसी वस्तुएं जैसे बेलन हो गया, या फिर हम ये बोल सकते हैं ईंट हो गई जिसको हम घिस सकते हैं फिसलते हैं, या घिसल पट्टी हो गई, इस प्रकार की चीज़ों पर चर्चा शुरू करना है क्लास में। फिर आगे बोला है कि एनसीईआरटी की कक्षा 2 के पाठ्य पुस्तक में इस तरह के सुझाव यह समझाने के लिए शिक्षक की सहायता करते हैं कि, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो इस प्रकार की जो चर्चा है वो कक्षा 2 की पुस्तकों में दी गई है। घिसल पट्टी की बात करी है, या फिर हम टायर की बात करते हैं जो चीज़ें लुढ़कती है, या बेलन की बात करें, या फिर किसी गोले की बात करें, तो ये कक्षा 2 में सारी चीज़ें दी गई है। तो ये शिक्षक की सहायता करती है किन चीज़ों में, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर, निर्देशन से संपूरित चर्चाएं, ठीक है, निर्देशन से संपूरित चर्चाएं विद्यार्थियों को संकल्पनाओं को बेहतर तरीके से समझने में सहायता करती है। तो हम ये बोल सकते हैं कि निर्देशन से संपूरित चर्चाएं में चर्चाएं विद्यार्थियों को संकल्पनाओं को बेहतर करने से समझाने में सहायता करती है सारी चीज़ें। हम ये बोल सकते हैं कि यार हम बेलन समझाना चाह रहे हैं तो कैसे वो चीज़ें लुढ़कती है, या गोला हम समझाना चाह रहे हैं तो ये सारी चीज़ें इन चीज़ों में सहायता करती है। अगला देखते हैं यार क्वेश्चन नंबर 24 हो जाएगा कि एनसीईआरटी की कक्षा 2 कि विषय की पाठ्यपुस्तक के पाठकों में इस तरह के शीर्षक है। ठीक है, मतलब जो कक्षा दूसरी की पुस्तक है उसमें इस प्रकार के शीर्षक है, जैसे कबाड़ी वाली भोपाल की सैर, दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। ठीक है, तो ऐसा कुछ शीर्षक लिखा हुआ है कि कबाड़ी वाली भोपाल की सैर, दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। एनसीईआरटी कक्षा दो की पुस्तक में इस प्रकार का शीर्षक लिखा हुआ है। तो यार ये किस लिए लिखा होगा, इस प्रकार का क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर, दैनिक जीवन से जोड़ते हुए उन्हें रोचक बनाने के लिए इस प्रकार की लाइन लिखिए जिसमें बच्चा इंटरेस्ट ले और चीज़ों को समझने में उसे सहायता मिले। ठीक है, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री हो जाएगा कि एनसीएफ मानता है कि गणित में सोचने एवं तर्क का एक निश्चित तरीका निहित है। ठीक है, मतलब एनसीएफ मानता है कि गणित में सोचने एवं तर्क का एक निश्चित तरीका निहित है। नीचे दिए गए कथनों में से वह कथन चुनिए जो उपरोक्त सिद्धांत का पालन करता है। मतलब एनसीएफ ने जो माना है कि यार गणित को सोचने एवं तर्क करने का एक निश्चित तरीका होना चाहिए, तो नीचे दिए गए जो चारों ऑप्शन है इनमें से कौन सा इसको फॉलो करता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका सेकंड होगा इसका आंसर कि अंकिक प्रश्नों को हल करने के लिए विद्यार्थियों को निर्धारित सूत्र बताना। ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं कि एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित में सोचने एवं तर्क करने का निश्चित तरीका होता है। तो ये तरीका किस लिए अप्लाई किया जाता है, तो अंकगणित प्रश्नों को हल करने के लिए विद्यार्थियों को निर्धारित सूत्र बताना। क्वेश्चन नंबर 22 हो जाएगा। हो सकता है यार आपको थोड़ा सा टफ लगे, पर चीज़ें आपको पढ़नी ही है। क्वेश्चन नंबर 22 की राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा मानती है। ठीक है, जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कण, तर्कणा, ठीक है, वैसे तर्क हो जाएगा, तो चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल होता है। ठीक है, तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 मानती है कि गणित की चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल होता है। इस दृष्टि को किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं कि चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल होता है, इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका आंसर। खोजबीन उपागम का प्रयोग करना फर्स्ट चालकों का, ठीक है, फर्स्ट चालकों का यह पहले ये हो जाएगा, देखो खोजबीन उपागमों का प्रयोग करना, और उसके बाद ये है यहाँ जो फर्स्ट चालक लिखा है यहाँ पर आ जाएगा हस्त हस्त चालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं को वास्तविक जीवन से जोड़ना और विद्यार्थियों की चर्चा में शामिल करना। तो हम ये बोल सकते हैं यार चिंतन और तर्क का एक तरीका शामिल होता है, तो चिंतन और तर्क का एक तरीका अगर शामिल होगा तो हम ये क्या क्या करनी होगी उसमें चीज़ें, कि चिंतन और तर्क अगर करना है तो संकल्पनाओं को वास्तविक जीवन से जोड़ना होगा, विद्यार्थियों को चर्चाओं में शामिल करना होगा, ठीक है, तब जाकर हम खोजबीन या अन उपागम का प्रयोग करना होगा। और यहाँ पर जो फर्स्ट चालक लिखा ये हो जाएगा हस्त चालकों का प्रयोग करना होगा, तब जाकर हम चीज़ों को रिलेट कर पाएंगे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 21 हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005, ठीक है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 अधिगमकर्ता रचनावादी उपागम पर बल देती है क्योंकि यह खालिस्तान पर केंद्रित है। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 अधिगमकर्ता या रचनावादी उपागम पर बल देती है क्योंकि यह खालिस्तान पर केंद्रित होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर, गतिविधियों में शामिल करते हुए शिक्षार्थियों की सक्रिय भागीदारी, ठीक है। तो ये जो है पाठ्यचर्या 2005 अधिगम रचनावादी उपागम पर बल देती है क्योंकि गतिविधियों में शामिल करते हुए शिक्षार्थियों की सक्रिय भागीदारी होती है। क्वेश्चन नंबर 20 हो जाएगा बीसवा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 पर बल देती है, ठीक है। तो जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 पर बल देती है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका आंसर, गणित में सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है। तो यार जो राष्ट्रवादी पाठ्य राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 इस चीज पर बल देती है कि गणित की सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29 हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में यह उल्लेख किया गया है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी, सुसंगत और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यह महत्व महत्वाकांक्षी से तात्पर्य निम्नलिखित में से किसकी उपलब्धि से है? तो यार हम ये बोल सकते हैं कि जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 थी इसमें उल्लेखित किया गया है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी और सुगम, सुसंगत और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यह महत्वाकांक्षी से तात्पर्य निम्नलिखित में से किसकी उपलब्धि से है? तो ऑप्शन नंबर यार इसका हो जाएगा फोर्थ आंसर कि गणित के उच्च उपदेशकों से। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो महत्वाकांक्षी, सुसंगत और महत्वपूर्ण होना चाहिए जो गणित शिक्षण है वो, तो महत्वाकांक्षी का तात्पर्य इन पूरे उद्देश्यों से उद्देश्यों से है कि गणित के उच्च उद्देश्य होना चाहिए। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 18, ठीक है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चे की गणित गणितीकरण की क्षमताओं का विकास करना है। स्कूल गणित का सीमित लक्ष्य है, ठीक है, जो हो जाएगा स्कूल सीमित सॉरी स्कूल गणित का सीमित लक्ष्य है लाभप्रद क्षमताओं का विकास। यहाँ गणितीकरण बच्चे की क्षमताओं का विकास करने की ओर संकेत करता है। तो यार एक बार और क्वेश्चन पढ़ देते हैं, ज़्यादा बेटर होगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा लेंदी हो जाएगा, लेंदी है। कि यार राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार जो गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चे की गणितीकरण की क्षमताओं का विकास करना है, मतलब जो 2005 की जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा है इसमें बच्चे की गणितीकरण की रूप, गणितीकरण की क्षमताओं का विकास करना है। स्कूल गणित का सीमित लक्ष्य है, जो स्कूल है स्कूल गणित क्षमताओं का सीमित लक्ष्य है और लाभप्रद क्षमताओं का विकास। यहाँ गणितीकरण बच्चे की क्षमताओं का विकास करने की ओर संकेत करता है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो गणितीकरण है बच्चे की क्षमताओं का विकास करने की ओर संकेत करता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर कि पूर्व धारणाओं को उनके तार्किक निष्कर्ष का अनुशीलन करने और अमूर्त का, ठीक है, अमूर्त का प्रचलन करने के लिए गणित रूप से चिंतन और तर्क के बच्चों, तर्क के बच्चे के संसाधनों का विकास करने, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में उल्लेखित गणित की लंबी आकृतियां संकेत करती है। ठीक है, तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में उल्लेखित गणित की लंबी आकृतियां या लंबी लंबी आकृति जो संकेत करती है, तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा फोर्थ आंसर कि एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बताना। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 16 की हस्तपरख प्रतिमान, ठीक है, हस्तपरख प्रतिमान चित्र, सॉरी हस्तपरख प्रतिमान स्थिर चित्र लिखित प्रति मौखिक और लिखित भाषा वास्तविक संसाधन की स्थितियां तथा संदर्भ खालिस्तान को दर्शाने के पांच तरीके हैं। तो हम ये बोल सकते हैं यार कि हस्तपरक प्रति स्थिर चित्र लिखित प्रतीक, ठीक है, स्थिर चित्र लिखित प्रतीक, मौखिक और लिखित भाषा, ठीक है, मौखिक और लिखित भाषा, वास्तविक संसार की परिस्थितियां, वास्तविक संसार की स्थितियां अथवा संदर्भ खालिस्तान को दर्शाने के पांच तरीके हैं। ठीक है, कौन से कौन से तरीके हो गए? तो हस्तलिखित सॉरी हस्तपरक प्रतिमान, चित्र, स्थिर चित्र लिखित प्रति, मौखिक और लिखित भाषा, वास्तविक संसार की स्थितियां तथा अथवा संदर्भ खालिस्तान को दर्शाने के पांच तरीके हैं। तो यार ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए आंसर, गणितीय चिंतन एवं विचार को दर्शाने के पांच तरीके हैं ये। क्वेश्चन नंबर 15 हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा की रूपरेखा, ठीक है, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा की रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन पर संक्रियाओं का मापन आदि का शिक्षण, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन पर संक्रियाओं का मापन आदि का शिक्षण क्या कहलाता है या क्या करता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो गया इसका आंसर, गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य को पूरा करता है, ठीक है। तो जो प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन संक्रियाओं मात्राओं का मापन आदि का शिक्षण गणितीय शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य को पूरा करता है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षण का उद्देश्य है, ठीक है। तो जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य है, यहाँ पर संकीर्ण छपा नहीं है तो गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य, तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका आंसर, संख्यात्मक कौशल का विकास करना। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरहवा कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्यचर्चा अपेक्षाओं के साथ मेल नहीं खाता, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्यचर्चा अपेक्षाओं के साथ मेल नहीं खाता, तो यार ऑप्शन नंबर सेकंड है इसका आंसर। चार ऑप्शन आप जरूर पढ़ लीजिएगा कि वर्गीकृत आंकड़ों के निरूपण का विश्लेषण करना तथा निष्कर्ष निकालना, ठीक है। तो वर्गीकृत आंकड़ों का निरूपण तथा विश्लेषण करना तथा निष्कर्ष निकालना। अगला क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा रूपरेखा 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए, ठीक है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा रूपरेखा 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर कि कक्षा की पढ़ाई को विद्यार्थियों के दैनिक जिंदगी से जोड़ने में सहायक हो। तो यार यही बोल सकते हैं कि प्राथमिक स्तर पर गणित का शिक्षण का केंद्र होना चाहिए, तो कक्षा में की गई जो पढ़ाई है विद्यार्थियों के दैनिक जिंदगी से जोड़ने में सहायक हो। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा रूपरेखा वर्ष 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में गणित पढ़ने का मुख्य उद्देश्य या गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो यार राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर, बच्चों की सोच विचार प्रक्रिया को गणितीकरण रूप देना, यह उद्देश्य नहीं है। बाकी ये तीनों इसके उद्देश्य हो जाएंगे कि बच्चों के संदर्भ में गणित का वर्णन करना, समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाना और गणित में अमूर्त पढ़ाई की तैयारी करना।
क्वेश्चन नंबर टेन हो, क्वेश्चन नंबर दसवां देखते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर भी सेम क्वेश्चन है कि चारों ऑप्शन के अनुसार आंसर लगेगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो यार इसका भी ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा इसका आंसर कि गणित में उच्चतर और अमूर्त पढ़ाई की तैयारी कराना। ठीक है, यह उद्देश्य नहीं है कि गणित में उच्चतर और अमूर्त पढ़ाई की तैयारी कराना प्राथमिक स्तर का ये उद्देश्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार पाँच के अनुसार गणित का अनुक्रम है। ठीक है, तो जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के अनुसार गणित का अनुक्रम है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका आंसर, भाषा के बाद। मतलब जो हमारी भाषा होती है, ठीक है, कौन सी, हिंदी और इंग्लिश, मतलब जो स्कूल में हमारी मेन भाषा होती है उसके बाद रखा गया है किसको, गणित को। मतलब गणित का अनुक्रम भाषा के जस्ट बाद रखा गया है। ठीक है, जैसी हमारी मेन भाषा आती है उसके बाद गणित का नंबर आता है। क्वेश्चन नंबर आठवां देखते हैं कि दो पूरक कोण दो अनुपात तीन उन्हें उनकी ज्ञात कीजिए। मतलब ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर दिया है दो पूरक कोण है, दो अनुपात तीन के अनुपात में है, उनको ज्ञात कीजिए, ऐसा कुछ लिखा है, उनको ज्ञात कीजिए। कक्षा सातवीं की एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक में उपरोक्त प्रश्न का संदर्भ है कि यह, मतलब हमसे यह है कि एक स्टूडेंट से या फिर एक प्रश्न दिया है गया है कि दो पूरक कोण जिनका अनुपात दो अनुपात तीन उनको ज्ञात कीजिए, और कक्षा सातवीं में अगर ये रखा गया है तो इसका उद्देश्य क्या है। तो ऑप्शन नंबर डी होगा यार इसका आंसर कि उच्चतर श्रेणी का विचार है, क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी की व्याख्या की जाए, इसका विश्लेषण किया जाए और इसके प्रयोग से वांछित जानकारी प्राप्त की जाए। ठीक है, तो उच्च श्रेणी का विचार है क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी गई जानकारी की व्याख्या की जाए, इनका विश्लेषण किया जाए और इनके प्रयोग से वांछित जानकारी प्राप्त की जाए। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं कि कक्षा आठवीं, ठीक है, कक्षा आठवीं की एनसीईआरटी पुस्तक प्रश्न प्रदर्शित का में पांचवी इकाई चतुर्भुज को समझाना और ज्यामिति प्रयोग के अंतर्गत में बहुत सारे क्रियाकलाप जैसे कि चौपड़ की रचना, चीनी पहेली की रचना इत्यादि दिए हुए हैं। इस प्रकार के कार्यों के उद्देश्य में से एक उद्देश्य सहायता करना है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो कक्षा आठवीं है उसकी एनसीईआरटी की पुस्तक में जो पांचवी इकाई है, मतलब पांचवा चैप्टर है, उसमें चतुर्भुज को समझना, ज्यामिति प्रयोग के अंतर्गत बहुत सारे क्रियाकलाप जैसे चौपड़ की रचना, चीनी पहेली की रचना इत्यादि दिए हुए हैं। इस प्रकार के इस प्रकार के कार्यों के उद्देश्य में से एक उद्देश्य सहायता करना है। मतलब ये इस प्रकार के प्रश्न क्यों किए गए हैं और इसका क्या उद्देश्य है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका आंसर कि सभी विद्यार्थियों को उनकी विभिन्न विधियां शैली के साथ स्थानिक स्थितियां सुधारने में। क्वेश्चन नंबर छठवां हो जाएगा यार कि उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने का तात्पर्य है। ठीक है, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने का तात्पर्य है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका आंसर, गणितीय अवधारणाओं के समझने में वृद्धि और उनके अनुप्रयोग से समस्याओं को तर्कसंगत रूप में हल करना। ठीक है, तो प्रथम उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने का तात्पर्य क्या है, तो गणितीय अवधारणाओं के समझ में वृद्धि और उनके अनुप्रयोग से समस्याओं को तर्कसंगत रूप से हल करना। अगला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की पाठ्यचर्या रूपरेखा में गणित शिक्षा का स्थान को महत्व पर है। सॉरी, पाठ्यचर्या की रूपरेखा में गणित शिक्षा का स्थान दो महत्वों पर है। ऐसा कुछ क्वेश्चन है ये कि पाठ्यचर्या रूपरेखा में गणित शिक्षा का स्थान, यहाँ पर जो तो लिखा है वहां पर आ जाएगा दो महत्व पर है। ठीक है, तो वो दो महत्व कौन से हैं, तो ऑप्शन नंबर यार इसका डी है आंसर कि गणित शिक्षा प्रत्येक विद्यार्थी के मस्तिष्क को कैसे संलग्न आ सकती है या संलग्न कर सकती है और यह विद्यार्थियों की ये विद्यार्थियों की क्षमताओं को कैसे सुदृढ़ कर सकती है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो जाएगा कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित की पाठ्यचर्या महत्वाकांक्षी सुसंगत है और यह महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है। ठीक है, यह महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है, यह महत्वाकांक्षी का अर्थ है। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो एनसीएफ था 2005 के अनुसार गणित की पाठ्यचर्या महत्वाकांक्षी सुगमता है और महत्वपूर्ण गणित पढ़ाती है, यह महत्वाकांक्षी का अर्थ क्या है। ठीक है, तो इन चारों ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर सेकंड होगा आंसर, विद्यालय में गणित शिक्षण के उद्देश्य की खोज। ठीक है, दोनों ऑप्शन एक जैसे लिख दिए, परंतु जो पहला ऑप्शन होगा वो ऐसा कुछ होगा, विद्यालय में गणित शिक्षण के सक्रिय उद्देश्य को खोजना, ये पहला ऑप्शन होगा, सुन लीजिए ना, गणित विद्यालय में गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य को खोजना, और सेकंड ऑप्शन है गणित में सॉरी विद्यालय में गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्यों को खोजना। तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा आंसर इसका कि गणित विद्यालय में गणित शिक्षण के उद्देश्य या उच्च उद्देश्य को खोजना। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षा का एक महत्व उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि, ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं कि एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षा का एक मुख्य उद्देश्य यह है। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका आंसर कि बच्चे की चिंतन प्रक्रिया का गणितीकरण, ठीक है, तो बच्चे की चिंतन प्रक्रिया का गणितीकरण करना है एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड कि हमारी विद्यालय पाठ्य चर्चा में गणित शिक्षण के कथन को सुनिश्चित कराने के लिए युगल आधार वाक्य है, ठीक है, तो हमारी विद्यालय पाठ्य चर्चा में गणित शिक्षण के कथन को सुनिश्चित कराने के लिए युगल आधार वाक्य है। तो ऑप्शन नंबर पहला ही है यार इसका आंसर कि किस प्रकार प्रत्येक विद्यार्थी के मस्तिष्क को व्यस्त रखा जाए और किस प्रकार विद्यार्थी के संसाधनों को सुदृढ़ बनाया जाए। क्वेश्चन नंबर लास्ट हो जाएगा कि एनसीएफ 2005 के लक्ष्य कथन के अनुसार विद्यालय गणित उस स्थिति में नहीं होता जहां बच्चे, मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि एनसीएफ 2005 के अनुसार लक्ष्य कथन के अनुसार विद्यालय गणित उस स्थिति में नहीं होता जहां बच्चे, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर, सूत्रों और एल्गोरिथम को कंठस्थ करते हैं। तो यार हो सकता है थोड़ा लेक्चर टफ लगा हो, पर क्या करें, ऐसा ही है तो आपको करना ही है। कोशिश करिए कि दो बार देख लीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा। अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।